नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। CTET का जो इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि एक नोटिफिकेशन आया था कि CTET का आपका एप्लीकेशन Form आएगा, कब आएगा ये नहीं पता था, लेकिन अब जो नोटिस जारी किया गया है CTET का एप्लीकेशन Form 30 अक्टूबर से आपका स्टार्ट हो जाएगा। और साथ ही साथ ये भी बता दिया गया है कि आपका जो Exam होगा वो आपके दिसंबर में स्टार्ट होगा और जनवरी तक जाएगा, जैसा कि पिछले साल हुआ था, सेम उसी तर्ज पे होगा। ऑनलाइन मोड पिछले साल से ही स्टार्ट हुआ है, तो सीबीटी मोड में आपका Exam होगा, जैसा आपको ये नोटिस स्क्रीन पर दिख रहा है। इस नोटिस में साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर देखिए कि secondary education conduct sixteenth edition of सोलहवां एडिशन है teacher eligibility test CDT in CBT mode, ठीक है। और जो Exam होगा वह दिसंबर 22 से जनवरी 23 के बीच में होगा। एग्जैक्ट डेट आपका एडमिट कार्ड में मेंशन होगा। The detail information bulletin containing detail of examination, syllabus, language, eligibility criteria, examination fee, examination city and important date will be available on CTET official website. आप देख सकते हो। Soon as on the aspiring candidate are requested to download the information bulletin and the above mentioned website only and read the same carefully. उसके बाद से बोला the aspiring candidate have to apply online through CTET. आप CTET में अप्लाई कर सकते हो इस वेबसाइट के through. The online application process will be start from thirteen one ten, मतलब 31 अक्टूबर से स्टार्ट है आपका, तीस नहीं, तीस नहीं, 31 अक्टूबर से स्टार्ट है, ठीक है। 31 अक्टूबर 2022 से इसका Form स्टार्ट हो रहा है। लास्ट डेट जो है एप्लीकेशन की वो 24/11 है, मतलब 24 नवंबर है। 24 नवंबर को इसकी लास्ट डेट है। The fee can be paid पच्चीस, 25 नवंबर तक आप फिल जो है फी पे कर सकते हो। फी का यहाँ पर दे दिया गया है कि आपको कितना फी पे करना है, यहाँ पे साफ-साफ दिखा गया है। जनरल के लिए 1000 है, अगर पेपर 1 के लिए आप कर रहे हो, पेप-, ओनली पेपर 1 या पेपर 2 कोई एक आप दे रहे हो तो इसमें आपका सिर्फ 1000 रुपया लगेगा, या तो एक करो या तो दो करो, या दोनों देना चाहते हो तो 1200। एस सी एस टी और डिसेबल के लिए 500 और 600 की बात की गई है। एक और इंफॉर्मेशन साथ साथ दिया है, इसको जरूर ध्यान से पढ़िएगा और इसीलिए पहले ही आप लोग एप्लीकेशन Form फिल कर दीजिएगा। अगर आपको वही सिटी चाहिए जहां पे आप चाहते हो एग्जामिनेशन देना, तो यहां साफ साफ बोला है the candidate must not that the examination city of their choice will be allotted on the first come first serve basis. पहले आओ पहले पाओ वाले बेसिस पर आपको एग्जामिनेशन सिटी जो है अलॉट किया जाएगा। Only as per the availability of the capacity in the city of examination, ठीक है। कैपेसिटी क्या है उस सिटी के एग्जामिनेशन में, क्या सीट है उसके अकॉर्डिंग।
फिर बोल रहा है आपसे who complete the online application process and pay the fee the first come first serve basis we will allotted will be allotted the examination city of their choice as per availability in that particular city. अगर अवेलेबिलिटी होगा तो first come first serve basis पे आपको जो आप फर्स्ट चॉइस किए रहोगे वो आपको मिल जाएगा। The total capacity is a particular city will also be available on the portal. Portal पे आपके कैपेसिटी जो है ऑनलाइन पोर्टल पे अवेलेबल रहेगा कि कहाँ पे कितनी सीटें हैं, मतलब एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए। If the total capacity of particular city is full during the completion of application process और making payment of examination fee और अपडेशन या transaction on portal, the candidate will be given the option either to select any other city और कैंसिल द ट्रांजिशन। मतलब यहाँ पर यह है कि जैसे क्या होता है ना कि कई एग्जाम भरे होगे तो आप, अ, वहाँ पे सेंटर वाइज होता है कि अगर तुरंत भरे तो वो आपको सिटी मिल जाएगी, नहीं भरे तो दूसरा ऑप्शन आता है। अगर बाय द वे आपने एक दिन Form भर दिया, दूसरे दिन अप-, आपने पेमेंट किया, हो सकता है उस समय तक आपका क्या हुआ, उस वो सिटी आपकी भर गई जहां पे आप सोच रहे थे कि भरना, तो फिर या आप तो सिटी को चेंज कर सकते हो या अपना ट्रांजिशन कैंसिल करोगे तो आपका रिफंड आ जाएगा, ये ध्यान रखना है। तो भैया ये ध्यान रखिएगा कि अगर आपको अपना सिटी चाहिए एग्जामिनेशन के लिए तो जल्दी से जल्दी Form फिलअप कर दो। तो वही बोल रहा है if the candidate cancel the transaction full fee will be refunded to his her account as per the mode of payment as application will not be consider for their examination for CTET. जब भाई ट्रांजेक्शन फेल हो जाएगा तो एग्जामिनेशन के लिए थोड़ी कंसिडर किया जाएगा। तो यही सब चीजें आपको दिखा दिया गया है, Form स्टार्ट हो चुका है और अपनी तैयारी को और धार दे दें, अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें एकदम अच्छे तरीके से। CTET जो भी आप फर्स्ट और सेकंड पेपर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो स्टार्ट कर दीजिए अपनी प्रिपरेशन। टीम के द्वारा कोर्स चलाया जा रहा है, ऑलमोस्ट वो कोर्स कंप्लीट हो चुका है, वो कोर्स कंप्लीट हो चुका। आप Pariksha Plus ऐप के माध्यम से आप CTET के कोर्स से जुड़ सकते हैं। ये आपका वीओडी बैच है, आप वहां से इस बैच को परचेस कर सकते हैं। सब कुछ आपका ओवरऑल कंप्लीट हो गया है। अब हम नवंबर ला मतलब 15 नवंबर से इसकी प्रैक्टिस स्टार्ट करा देंगे। 15 नवंबर से इस बैच में हम प्रैक्टिस करा देंगे। और सब जानते हो CTET क्वालिफाई करना बहुत ही आसान है। आप अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को करके जाते हो आपका CTET क्वालिफाई हो जाएगा। इससे रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है एग्जाम से रिलेटेड तो हम जरूर आपके सामने हाजिर होंगे। अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या है इस एग्जाम से रिलेटेड तो आप इस वीडियो के कमेंट में बता सकते हैं। तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।